गाइस यदि हम बात करेंगे किसके बारे में, मौर्योत्तर कालीन स्कल्पचर के बारे में यानी मूर्ति कला के बारे में बात करेंगे, तो यहाँ पे बेसिकली हम तीन प्रकार की मूर्ति कला के प्रकार पढ़ते हैं। बेसिकली पहले नंबर पे आता है आपके पास में गांधार कला, वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरे नंबर पे आता है मथुरा कला और तीसरे नंबर पे आता है बेसिकली अमरावती कला। अब यहाँ पे जब हम बात करेंगे किसके बारे में, तीनों में अंतर के बारे में, तो गांधार कला, मथुरा कला और अमरावती कला के अंदर यानी स्कल्पचर के अंदर अंतर क्या है, बेसिकली इसमें बेसिक अंतर क्या है। बार बार एग्जामों में यहाँ से सवाल आपसे पूछे जाते हैं, कोई भी एग्जाम दे लो, यूपीएससी में ही कई बार ये सवाल पूछा गया है और बाकी एग्जामों में तो पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ पे जब हम बात करेंगे किसके बारे में, गांधार कला के बारे में, तो गांधार कला जो है बेसिकली वो क्या है, इंडिजिनियस आर्ट नहीं है, नेटिव आर्ट नहीं है बेसिकली, यानी इसके ऊपर क्या है बेसिकली विदेशी कला का प्रभाव है, यानी क्योंकि इसके ऊपर ग्रीक और रोम कला का प्रभाव है इसलिए देसी आर्ट नहीं है गांधार कला। यदि हम बात करेंगे इसके मटेरियल के बारे में कि भाई क्या क्या इसके अंदर किन किन मटेरियल से जो मूर्तियां हैं, स्कल्पचर्स हैं बेसिकली वो बनाई जाती थी, तो यहाँ पे पहले जो इसका मटेरियल इस्तेमाल हो रहा है वो हो रहा है ब्लू ग्रेस सैंडस्टोन, उसके बाद में इसमें मड और स्टूको का इस्तेमाल किया जा रहा है। यहाँ पे यदि हम बात करेंगे कि इसको पैट्रोनेज करने का किसने काम किया, तो पैट्रोनेज करने में इसका जो रोल रहता है वो है कुषाण रूलरों का, ठीक है कि नहीं। यदि इसके फैलाव के बारे में बात करेंगे तो आज का जैसे सिंध प्रोविंस हो गया, पेशावर हो गया, अफगानिस्तान के एरिया हो गए, वहाँ तक क्या है गांधार कला फैली हुई थी, वहाँ तक इसकी मूर्तियाँ जो है बेसिकली मिलती है खुदाई के अंदर, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे और जो इसकी विशेषताओं की बात करेंगे, खास बात करेंगे, तो इसमें क्या है सिर्फ एक ही रिलीजन से संबंधित, जो कि भगवान बुद्ध यानी बुद्ध धर्म से संबंधित आपको मूर्तियां ही देखने को मिलेंगी। यदि हम बात करेंगे किसके बारे में, मथुरा कला के बारे में, तो मथुरा कला जो है बेसिकली देसी क्या है स्कल्पचर है, देसी आर्ट है, नेटिव आर्ट है, इंडिजीनियस आर्ट है बेसिकली। अब यहाँ पे क्या है, इसको भी पैट्रोनाइज करने का काम किसने किया, इसको भी प्रोत्साहन दिया कुषाण रूलरों ने। यहाँ पे जब हम बात करेंगे मूर्तियों के लेकर के, तो यहाँ पे ज़्यादा जो आपको देखने को मिलेगा कि मूर्तियाँ जो ज़्यादातर बनाई गई हैं वो रेड स्पॉटेड सैंडस्टोन से बनाई गई, यानी लाल चित्तीदार पत्थर से बनाई गई बेसिकली, ठीक है। अब यहाँ पे इसका जो फैलाव है वो आज के मथुरा हो गया, ठीक है कि नहीं, सौक हो गया, कंकाली टीला हो गया, इन क्षेत्रों में क्या है इस कला का फैलाव था। यमुना नदी के किनारे पे ये जो स्कल्पचर का स्कूल है बेसिकली वो डेवलप होता है। यहाँ पे तीनों ही धर्मों के संबंध में, जैन, बुद्ध और हिंदुज्म, इन तीनों की आपको स्कल्पचर्स मूर्तियां इसके अंदर देखने को मिल जाती हैं गाइस, ठीक है कि नहीं। यदि हम बात करेंगे किसके बारे में, अमरावती आर्ट के बारे में, अमरावती स्कूल ऑफ स्कल्पचर के बारे में बात करेंगे, तो यहाँ पे क्या है बेसिकली इसको पैट्रोनेज करने का काम किया है सातवाहन रूलरों ने। और यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इसके अंदर व्हाइट मार्बल का इस्तेमाल किया गया है, मूर्तियों को बनाने में व्हाइट मार्बल का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पे व्यक्तिगत इमेजेस, इंडिविजुअल जो इमेजेस हैं बेसिकली वो देखने को कम मिलती है, लेकिन भगवान बुद्ध के जन्म से संबंधित जिनको हम जातक कथाएं कहते हैं उनके संबंध में जो मूर्तियां हैं उनका निर्माण बेसिकली ज़्यादा हो रहा है। यहाँ पे ये जो अमरावती स्कूल ऑफ स्कल्पचर डेवलप हो रहा है वो कृष्णा नदी के तट पे, उसके कोस्ट पे डेवलप हो रहा है। तो ये बेसिकली क्या है गाइस, गांधार कला के अंदर, मथुरा कला के अंदर और अमरावती कला के अंदर बेसिक अंतर है जो अक्सर एग्जामों में पूछे जाते हैं। Thank you.